Welcome to Angreji Masterji Express. Angreji Masterji Express में आपका तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ही यूजफुल होने वाला है। आज आप इस वीडियो में सीखने वाले हैं कुछ खास, तो चलिए बिना देर किए हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आज आपके लिए क्या है खास।
आज इस वीडियो के माध्यम से आप सीखने जा रहे हैं let का प्रयोग हम लोग इंट्रोगेटिव सेंटेंस में कैसे बोलते हैं। इंट्रोगेटिव सेंटेंस यानी प्रश्नवाचक वाक्य में let का प्रयोग अक्सर हम लोग विनती यानी रिक्वेस्ट करने के लिए, उसे करने दो, पढ़ने दो, लिखने दो, जाने दो, खाने दो, उन्हें यहाँ रहने दो, अगर इस तरीके का सेंस आता है तो उसमें हम लोग let का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? Let का प्रयोग किया जाता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को बीच में नहीं छोड़ेंगे, इस वीडियो को पूरा देखेंगे और आप let का प्रयोग इंट्रोगेटिव में कैसे करते हो आप सीखेंगे। तो चलिए देखते हैं स्ट्रक्चर फर्स्ट। पहले स्ट्रक्चर को आप बहुत ही ध्यान से समझिएगा ताकि आप वाक्य बोल सके। सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब बोलेंगे टेंस के अनुसार, जैसा टेंस होगा वैसा हेल्पिंग वर्ब प्रयोग किया जाएगा। प्रेजेंट इंडेफिनिट तो do does लगेगा, फ्यूचर है तो विल का प्रयोग करेंगे और पास्ट है तो did का प्रयोग कर देंगे हेल्पिंग वर्ब की जगह पर। उसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट बाद not, not के बाद let का प्रयोग किया जाएगा, उसके बाद let के बाद ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट में पहला रूप, उसके बाद ऑब्जेक्ट, फिर उसके बाद अदर वर्ड का प्रयोग करेंगे। आप एग्जाम्पल देखिए ध्यान से, क्या तुम यह होने देते हो? देखिए सबसे पहले do का प्रयोग किया गया क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट है। Do you, क्या तुम, do you let, let के बाद ऑब्जेक्ट it है, do you let, do you let it happen, क्या तुम यह होने देते हो। चलिए अगला वाक्य देख लेते हैं। क्या तुम्हारे पिताजी तुम्हें यह जॉब करने देंगे? विल, ये आपका फ्यूचर इंडेफिनिट इसलिए विल का प्रयोग किया गया सबसे पहले। Will your father, क्या तुम्हारे पिताजी, will your father let you, let you तुमको, will your father let you do this job. चलिए अगला वाक्य देखते हैं। क्या तुम उसे खेलने नहीं देते हो? Do you, present indefinite tense इसलिए do का प्रयोग किया गया है यू के अनुसार, यू क्या है प्लूरल इसलिए do का प्रयोग। Do you not, do you not let him play, do you not let him play, क्या तुम उसे खेलने नहीं देते, do you not let him play. चलिए अगला वाक्य देखते हैं। क्या तुम्हारे परिवार वालों ने तुम्हें यह बिजनेस नहीं करने दिया? Did your family, ये पास्ट इंडेफिनिट इसलिए did का प्रयोग किया गया है। Did your family, क्या तुम्हारे, तुम्हारा परिवार, did your family not let you do this business. क्या वह तुम्हें फोन नहीं करने देता है? डज ही, ही के अनुसार डज लगा है क्योंकि आपका है present indefinite tense. Does he not let you, does he not let you call, does he not let you call, according to structure, बिल्कुल स्ट्रक्चर के अनुसार सेंटेंस बोला जा रहा है। क्या तुम अपने बच्चों को घर पर मूवी देखने देते हो? Do, do you, क्या तुम, do you let your children, do you, do you let your children watch the movie at home. चलिए अगला स्ट्रक्चर देख लीजिए, स्ट्रक्चर सेकंड।
स्ट्रक्चर सेकेंड को भी ध्यान। डब्ल्यू एच वर्ड का मतलब होता है प्रश्नवाचक शब्द, व्हाट, वेयर, वाई, हाउ से शुरू होने वाले वाक्य। इसके बाद हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करेंगे टेंस के अनुसार, जैसा टेंस होगा वैसा हेल्पिंग वर्ब यूज किया जाएगा। उसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद देखिए वाक्य नेगेटिव है तो नॉट लगाइएगा, नहीं तो नहीं लगाना है। उसके बाद let का प्रयोग करिए, let के बाद ऑब्जेक्ट आएगा, ऑब्जेक्ट के बाद वर्ब का पहला रूप, उसके बाद अदर वर्ड का प्रयोग आप करेंगे। डब्ल्यू एच वर्ड, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट, नॉट है तो नॉट, उसके बाद let, let के बाद ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट वर्ब का पहला रूप प्लस अदर वर्ड। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल को ध्यान से समझिएगा। किसने तुम्हें यह नहीं करने दिया? देखिए किसने, हु, हु मतलब कौन, who did not let you do this, किसने तुम्हें यह नहीं करने दिया, who did not let you, who did not let you do this job. चलिए अगले वाक्य की तरफ चलते हैं हम लोग। वह तुम्हें यहाँ क्यों नहीं रुकने देगा? क्यों, यहाँ पर क्यों क्या डब्ल्यू एच वर्ड है, why, why will he, why will he not let you stay here, why will he not let you stay here, वह तुम्हें यहाँ क्यों नहीं रुकने देगा, why will he not let you stay here. तुम्हारे पिताजी तुम्हें इस कॉलेज में क्यों नहीं पढ़ने देंगे? Why will your father, why के बाद आपका हेल्पिंग वर्ब लगा है, why will, why will your father not let you study in this college. यह वाक्य आपका फ्यूचर इंडिफिनिट है इसलिए विल लगा है। चलिए अगला वाक्य देखते हैं। तुमने मुझे वहां क्यों नहीं जाने दिया? यह आपका पास्ट इंडिफिनिट है इसलिए देखिए डब्ल्यू एच वर्ड वाई, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब did का प्रयोग किया गया है, वाई did, उसके बाद subject you, why did you not let me, why did you not let me go there. चलिए अगला वाक्य देखते हैं। माँ ने उसे खाना क्यों बनाने दिया? Why did mother, past indefinite tense, why did mother, mother यहाँ पर सब्जेक्ट है, why did mother let her cook food, why did mother let her cook food. तुम उसे खेलने क्यों नहीं देते हो? Why do you not let him play, तुम उसे खेलने क्यों नहीं देते हो? Why do you not let him play.